अस्सलाम वालेकुम dear students, class 4th mathematics में आज हमारा जो टॉपिक है, जिस टॉपिक को आज हम पढ़ने जा रहे हैं वो है टिक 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 टिक। ये किसकी आवाज़ है? हाँ, ये घड़ी की आवाज़ है, ठीक है ना। जब घड़ी चलती है ना, ये वाली क्लॉक, ये वाली जो क्लॉक है जिसके हैंड्स सुइयाँ होती हैं और टिक टिक की एक आवाज़ पैदा होती है, ठीक है। तो इसलिए क्या आपको इस घड़ी पे टाइम देख समझने की आती है कि आप समझ सकते हैं कि इस वक्त ज़रा कितने बज गए? हाँ, तो यानी एक ये इसकी हैंड है और एक ये हैंड है। छोटी वाली हैंड जो है वो आवर हैंड है और जो बड़े वाली ये वाली हैंड है ये मिनट हैंड है, ठीक है ना। ये छोटी वाली जो आवर हैंड है वो स्लो यानी वो बहुत आहिस्ता चलती है, लेकिन मिनट हैंड जो है ये तेज़। और नॉर्मली आपने देखा होगा जो हमारे पास जो घड़ियाँ होती हैं उनमें तीन यानी हैंड्स होते हैं उसकी, इसमें दो ही हैं, लेकिन जो मेन है जिनसे हम टाइम समझते हैं तो वो दो ही हैं, यानी एक मिनटों की सुई और घंटे की सुई, ठीक है ना। यानी इतने बज के इतने मिनट हम जैसे कहते हैं। और तीसरी सुई है, तीसरी जो हैंड है वो सेकंड की सुई जो है, है ना, तो वो तो उसका तो काम है, क्योंकि जो सेकंड है वही यूनिट है, सेकंड से मिनट बनता है, फिर मिनट से आवर बनता है, इसी से फिर डे बनते हैं, ठीक है ना। तो लेकिन यानी हमारे लिए वो इस एतबार से यानी टाइम देखने के लिए हम उसको नहीं देखते हैं टाइम समझने के लिए। और टाइम समझने के लिए हम एक तो इस छोटी वाली जो सबसे छोटी होती है, एक तो आवर यानी जो आहिस्ता आहिस्ता चलती है मिन घंटों की सुई आवर हैंड, दूसरी हम इसको यानी मिनट हैंड जो मिनटों की सुई है इसको देखते हैं। तो ठीक है, यानी आप जिस तरह आज रमज़ान है, है ना, तो आपने बारहा सुनोगे जी आज कितने बजे इफ्तार है, है ना, तो इतने बजकर जी इतने मिनट पे, है ना, सहरी कब बंद होगी इतने बजकर इतने मिनट पे, है ना। तो जैसे यानी ये जो या स्कूल कब खुलेगा? इतने बजे खुलता है है ना? आपको वहाँ से घर से स्कूल तक कितना टाइम लगता है? जी मुझे पाँच मिनट लगते हैं, मुझे दस मिनट लगते हैं, ठीक है? यानी ये जो हम कहते हैं इतने मिनट, इतने घंटे, सात बजकर पंद्रह मिनट, है ना? या चार बजकर तीन मिनट, चार बजकर साढ़े चार, साढ़े बारह, डेढ़, ये सारा क्या है? यानी ये हम इस घड़ी से समझते हैं, ठीक है ना? यानी घड़ी समझने के आगे तो हमें ये वक्त का पता चल जाएगा। अच्छा आपको कितना वक्त लगा? जी मुझे आधा घंटा लगा, मुझे एक घंटा लगा, मुझे पाँच मिनट लगे, तो ठीक है ना? ये सारा इस टिक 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 का खेल है, ठीक है? तो हम समझेंगे आज टिक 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 ये हमसे क्या कह रही है, टिक टिक करके हमसे क्या चीज़ ये ले जा रही है या क्या चीज़ हमें दे रही है, ये हमने समझना है। तो चलो समझने की कोशिश करते हैं। और उससे पहले कि एक तो ये घड़ी आपने तो देखी होगी अक्सर बेशतर, और दूसरी वो घड़ी है जो हमारे मोबाइल फ़ोन पे होती है या या जो हम रेस्ट वॉच अक्सर बांधते हैं, या जो फिर डिजिटल घड़ी होती है जो वॉल पे दीवारों पे होती है, यानी उस पर नंबर चढ़ते हैं। इस इसमें तो हैंड यानी सुई चढ़ती है, उस पर ऐसे ही नंबर चढ़ते हैं, जैसे कितने बज गए, यानी तीन बजकर, ठीक है ना, पंद्रह मिनट या सवा तीन, ठीक है ना, या क्वार्टर पास्ट थ्री, ठीक है। तो डिजिटल घड़ी भी आपको हम दिखा रहे हैं, इसकी एक तस्वीर भी, इसकी एक इमेज भी, तो चलो देखते हैं वो भी। तो ये हमारी डिजिटल वॉच ए क्लॉक है या वॉच है, ठीक है। ये डिजिटल घड़ी है, तो इस पे से ही नंबर चढ़ते हैं, यानी नौ बजकर चौबीस minute, twenty four minutes past nine या नाइन ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो ऐसे ही अब आप ज़रा देखें कि कौन सी घड़ी समझना आसान है और कौन सी मुश्किल है, ठीक है। तो ये अपने अपने एतबार से कुछ लोगों को ये घड़ी जिनको नंबर पढ़ने की, नंबर्स पढ़ने की आती है, है ना, उनके लिए ये घड़ी आसान है, ये वाली आसान हो, हो जाती है, ठीक है ना। और जिनको नंबर्स नहीं आती है, है ना, तो वो ये वाली, है ना, घड़ी पे जो हैंड्स की है, सुइयों की है, इस पे वो उनको ये देखना, इसको समझना ज़्यादा आसान होता है। तो चलो अब हम अपने लेसन पे आते हैं, जो हमारा आज का लेसन है, वहीं से हम समझने की कोशिश करेंगे। हाँ, तो आप देख रहे हैं टिक टिक टिक, ये हमारे चैप्टर का, हमारे सबक का नाम है, ठीक है ना। जो टिक टिक कौन करता है, यानी वो जो घड़ी की सुई से एक आवाज़ पैदा होती है, इसने उसी को बताया है यहाँ, ठीक है।
तो ये दो बच्चे हैं, ठीक है ना, क्लास फोर्थ के ही होंगे। इनमें से कौकब है और मारिया है। ये आपस में ये बात कर रहे हैं, ये डिस्कस कर रहे हैं कि हम कि किसको कितना वक्त स्कूल पहुंचने में लगता है। तो आकब ने क्या कहा कि I have to walk for five minutes to reach school. मुझे पाँच मिनट के मुझे चलना पड़ता है स्कूल पहुंचने तक। तो मारिया ने कहा I just walk for two minutes to reach school. ओहो, मुझे तो सिर्फ दो ही मिनट लगते हैं, हैं, मैं दो मिनट चल के स्कूल पहुंच जाती हूँ। ठीक है, तो अब आगे देखते हैं क्या होता है फिर। Impossible, your home is further from school. नहीं, है ना, आकब कह रहा है कि यह कैसे होगा, आपको दो ही मिनट लगते हैं, तुम्हारा घर तो स्कूल से दूर है, यानी मेरे घर से दूर है। But I reached but I check my watch, लेकिन मैंने अपनी घड़ी को चेक किया है, मैंने देखा है। मारी कह रही है I start for school at seven o'clock. तो यानी मैं स्कूल में पता है कितने बजे आती हूँ, सेवन ओ क्लाक। यानी ये है जो ओवर हैंड है वो सेवन पे है, ठीक है, और जो मिनट हैंड है वो ट्वेल्व पे है। उसका मतलब कितने होगी, ये होगी सेवन ओ क्लाक, यानी मैं सात बजे स्कूल के लिए घर से निकलती हूँ। किसने कहा, मारिया ने। तो मारिया कह रही है when I reach school the minute hand points at two. तुम्हें पता है तो जब मैं स्कूल पहुंचती हूँ तो मैं सात बजे घर से निकलती हूँ, जब स्कूल पहुंचती हूँ तो जो मिनट हैंड है वो किस पे आ चुकी होती है, टू पे आ चुकी होती है। So shouldn't it be two minutes past seven और सेवन टू, ठीक है ना। तो क्या मैं है ना जब स्कूल जाती हूँ तो मैं सात बजे निकलती हूँ, उसने कहा, और जब स्कूल पहुँचती हूँ तो ये सुई मिनट हैंड दो पे होती है, टू पे होती है, तो क्या मुझे दो ही मिनट नहीं हो गए, है ना, तो मुझे दो ही मिनट हो गई, इसने ये कहा। तो फिर क्या होता है, you are wrong, you reach school at ten minutes past seven या सेवन टेन। तो नहीं, तुम गलत हो। कौन कह रहा है, आकिब कह रहा है, तुम तो स्कूल में सात बजकर दस मिनट पर पहुंचती हो, यानी कितने मिनट लगते हैं तुम्हें, सात बजे निकली और सात बजकर दस मिनट पर पहुंचे, कितने हुए, सात से सात यानी दस मिनट। हाउ, मारी कहती है ओ ये कैसे, can you see These thin lines between the numbers, क्या तुम्हें थिन लाइन्स, पतली पतली जो लाइनें हैं, ये जो हैं पतली पतली लाइनें हैं ना, ठीक है ना, इन, इन नंबर्स के बीच में छोटी छोटी, क्या तुम्हें ये दिखाई दे रही है? क्या तुम इनको देख सकते हो? यस, सो what, हाँ ये तो है, लेकिन क्या? ठीक, तो फिर क्या हो रहा है? The minute hand moves across ten lines after twelve, so it is ten minutes past seven और सेवन टेन। अब आपको कह रहे तुम्हें पता है ना, जो मिनट हैंड है वो ट्वेल्व के बाद उसने दस लाइनें घूमी, यानी दस लाइनों को उसने चक्कर लगाया, ठीक है ना, एक चक्कर तो ट्वेल्व से टेन तक, यानी आप एक नंबर जो है जैसे ट्वेल्व है, उसके बाद वन है, उसके बाद टू है, फिर थ्री है, फोर है, फाइव सिक्स है, यानी ट्वेल्व से वन तक कितने हैं, है ना, इतने ही काउंट करो। फिर इसे ही, है ना, ट्वेल्व से टू तक कितने आएंगे, यानी कितनी लाइन्स हैं ये छोटी छोटी, ठीक है ना, यहाँ तक जैसे फाइव आती हैं और फिर यहाँ से, ठीक है, तो इस तरह तो हमें पता है। तो आप जो so it is ten minutes past seven, तो इसलिए ये जो दस लाइनें आ गई, तो इसलिए ये दस मिनट हो गए। तो इस तरह आपके कितने हो गए, सात बजकर दस मिनट, ठीक है। Oh I I start for school at seven, reach I reach at five minutes past seven, see the minimum hand moves across five lines. तो अब ये कह रहा है, आकिब कह रहा है तुम्हें पता है तो मैं जब सात बजे निकलता हूँ घर से तो मैं सात बजकर पाँच मिनट पर, है ना, पहुँच जाता हूँ, और जो मिनट हैंड होती है वो पाँच पर होती है। तो आप देखो कि ट्वेल्व से पाँच तक कितनी लाइनें हैं, ये भी पाँच हैं, तो इसलिए यानी इससे इसने यानी ये जो है वो क्लॉक है, इसको ऐसे समझा समझा रहे हैं। तो अच्छा, उम्मीद करते हैं कि आपने भी, है ना, अच्छे से देखा होगा वीडियो और कुछ सीखा भी होगा। तो नेक्स्ट में फिर मिलते हैं, तब तक अल्लाह हाफिज़।